दुनिया के सभी नेटो देश के हजारो शिप्स हमेशा पानी में रहते हैं, जो हमेशा एक दूसरे के संपर्क में रहते हैं, जिसके कारण पानी में हुई जरासी हलचल भी तुरंत पता लग जाती है, और ये सारी इंफॉर्मिशन वो एक दूसरे को रियल टाइम में दे दे जिसकी वज़ा से खत्रा बनने से पहले ही उसको भाप लिया जाता है, इसके बाद आता है उनका डिफेंस मेकेनिजम, जिसमें सी स्पेरो और रोलिंग एर फ्रेम मिसाइल का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि दुश्मन की तरफ से आने वाली किसी भी मिसाइल को हवा में ही इसके बाद उसके उपर एक गन भी लगी होती है, जो टंक्स्टन की हजारो बुलेट एक मिनिट में फायर कर सकती है, ध्यान दीजिए टंक्स्टन की बुलेट जो किसी भी आने वाली चीज़ के आर पार मक्षन की तरह निकल जाएंगी, इसके अलावा एक एर क्राफ्ट के के साथ तीन डिस्ट्रॉयर, एक क्रूजर और एक सम्मरीन हमेशा होती है,